ओम शान्तिय आपको स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल सीधसुल्दा टृतलाइज विदिन में और आज हम करेंगे दो में की इश्रिवर्दान की रिकॉर्डिंग जहां परमात्मा चाहते हैं कि हम नम्रता को अपनाए ताकि और लोग हमें सची रिस्पेक्ट दे और सची सेल्फ रिस्पेक्ट होने की भी बहुत जरूत है। इसको हम एक्स्प्लूर करेंगे आपर सची रिस्पेक्ट क्या है तो परमात्मा का कहते हैं कि निर्मानता की विशिश्टा मतलब की हुमिलिटी number 10, कि विशिश्टा द्वारा सहज सफलता प्राप्त करने वाले सर् तको माननी और मुँग से कह दे लेकिन अंदर से आपको रिस्पेक्ट ना करें, यह नहीं am i psm waters GP इसका महला आपके बीच में टक्राव है यह ने के बीच में टकराव है और जिस कारण से वह मुग से आपको रिस्पेक्ट कर तक है लेकिन वो अभिमान अगर हमारे अंदर है और जूटी सिर्फ रिस्पेक्ट है तो और लोग सिर्फ भाहर-भाहर से आपकी रिस्पेक्ट करेंगे, अंदर से आपको रिस्पेक्ट नहीं करेंगे, जिस कारण से हम अकेला पन महसूस करते हैं, अकेले पन का और कोई कारण नही तो फिर भी उसको उसी समय टोक नहीं देना, उसी समय उसको राइट का रॉंग नहीं कर देना, तो परमात्मा कहते हैं कि हर आत्मा अलग है, हर एक के संस्कारा अलग है, हर एक की सोच, हर एक के एक्स्पीरिंस अलग है, आपको हर किसी को रिस्पेक करना है, यही एक नमरता की निशानी है और अपने आपको सिर्फ में आगे रखूँ मैं ही आगे आऊं मेरे को लोग प्रेज करें मेरे को पैचाने मैंने कितना किया है काम मेरी वर्त जाने ऐसी आत्मा को बहुत मुश्किल होता है रिस्पेक्ट पाने के लिए वह आत्मा बहुत ट्राइ करती है और वो वो अंदर से खोकली होती है, वो और ट्राइ करती है, वो लोगों को मांगती है कि मुझे रिस्पेक करो, वो लोगों को लिखती है कि मुझे रिस्पेक करो, और वो अहंकार जो होता है, उसको मैसूस नहीं होता कि ये एक अभीमान है, और वो थोड़ी देर किसी को चुप करा कि सब्सक्राइब करके थो बातने डिल्पन को अंतमा कहbab्ति को को इस आत्मा को मिला सकती है देखिस हमारी हमारी स्प्रेक्ट है निर्मान की नियाम नहीं है शर्व को अपनी विशेष्ता और प्यार से जुखाना है या तो हम अपनी विशेष्टा दिखाए या तो हम अपने जो प्यार है वो दिखाए और विशेष्टा को अगर हम अंकार से दिखाएंगे तो कोई जुके का नहीं हर कोई हमें और नीचा दिखाने कोशिश करेगा इसलिए हमें कभी अपनी विशेष्टा का वर्णर नहीं कर करने का यही मुलाधारा है। नहीं अपने आपको रिस्पेक कर सकते हैं। किक है है अगर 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 मिला है, तो तो ऐसे आप अपने पाता को प्यारी होगी, आप अपने इस पाया पशेक पायोगे। सोच येगा फिर परमात्मापिता कहते हैं हम बच्चों को कि वर्तमान समय के प्रमांड सदा और सहच सफलता प्राप्त करने का यही मूलाधार है किसी भी चीज में चाहे वो संबंध हो चाहे किसी भी चीज में हो तो हर कर्म संबंध और संपर्क में निर्मान बनने वाले ही विजयी रतन बनते हैं संबंध कर्म और संपर्क में हमें हमें हुमिलिटी उस करनी है कैसे करनी है इसलिए इसलिए आपको ब्रह्मकोमारी इसमें आ करके इसका बहुत ही गहरा ध्यन करना बहुत जरूरी है इसके सा ओम्हेंती